अब आगे का होगा, यह हम आज के हमारे मुवी, Carried Away, यह 1996 के एक ड्रामा Hollywood मुवी में देखेंगे, अब आपके वीडियो चलगता है, तो पीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा, अब बिना किस देरीगे, इस वेशन स्टार्ट करते हैं, हमारे मुवी का में जोसेफ इसे बच्पन में पेर में चोट लग गई थी, इस वज़े इस लंगडा कर जलता है, अब उसके एच 46-47 है, वो अब भी अपनी मदर के साथ रहता है, क्योंकि उसकी तवियत बहुत ही खराब रहे और टाउन के स्कूल में बढ़ाते थे, अब भी अब भी उन्हें पता चल तुने सीटी में जॉब मिल सकता है, पर ओफर एकसेप्ट करने के लिए रोजली रेडी नहीं थी, इतना जादा वो ट्राइवल नहीं कर सकती, जोसेफ को भी पता नहीं था कि अब वो नेक्स्ट क्या करेगा, रोजली ने कहा कि मेरे फार्म पर तुम फार्मिंग कर सकते हो कैथरीन उसे पुछते हैं कि जोसेफ तुमारे फार है, रोबर्ट ने कहा कि सिर्फ मेरी मदर और उनमें चक्कर चल रहा है, स्कूल ख़तम हो जाने के बात कैथरीन उपने फार के साथ जोसेफ के यहाँ पर आई, जोसेफ अपने लैंड बर होस वेगरा की किया रखता था, कैथरीन के फार ने जोसेफ को पैसे दे दिया, कैथरीन इतने जल्दी अपने होस को छोड़ने के लिए रेडी नहीं थी, थोड़ा टाइम वे उसे राइड करना चाती थी, उसके फार को ज़रा लेट होया था, तो जोसेफ कहता है, मैं उसे घर छोड़ दूगा, आप वरी होबी भी थी हंटिंग करना, एक दिन हंटिंग करकर वो वापस आया, तो उसे मदर को देखने के लिए डॉक्टर आया हुए था, मदर को कैंसर है, उसके पास जादा टाइम अब बचा नहीं है, जोसेफ ने अगर अपनी मदर की फिर से ट्रीटमेंट कर वाई, तो सिफ दो कि मेरे पहले तुम्हारे और और बॉइफ्रेंड्स थे, गैतरे निकाल के आफकोर्स थे, पर तुम मुझे बेस्ट लगे, अगली दिन जब जोसेफ रोजली के साथ था, तो इसी सिचेशन के बारे में सोच रहा था, रोजली बुछती की क्या हुआ, तो जोसेफ कहता है, म अगली दिन जोसेफ की मदर को देखने के लिए फिर से डॉक्टर आय हुए थे, तो जोसेफ से गहते है, तो जोसेफ के फादर भी एक बहुत अच्छे हंटर है, वो गह रहे थे कि उन्होंने वुल्फ लेखा, जादी-जादी डॉक्टर अपनी गंज जोसेफ को देखर ज मदर जोसेफ के लिए वरी करती थी, जोसेफ ने कहा कि मैं ठीक हूँ, आजकल वो बहुत खुश था, और फिर भी मदर ने आख को उसे बात कि, वो कहती है, रोजली मेरे पास आई थी, उसने उसे बात कि, कहा, तुम उसे शादी नहीं करें, क्या तुम मेरे मरने का वेट कर अगर तुम उने सेल करते हो, तो एक अच्छा हनिमून भी अफोड कर पाओके, अपनी लाइफ को तुम बेटर बनाओ, जोसेफ को भी बात अच्छी लगती है, नेकसिन में जोसेफ सब को पोईटरी करना सिखा रहा था, इसमें कैथरीन को उसने एक पेंडिंग को डिस्क् पर गुस्ता आता, कहता है, स्कूल में मेरे साथ फ्लर्ड मत किया करो, जब कैथरीन ने उसे इतना अर्जंटली बुलाया, तो डर गया था, इसायद कैथरीन प्रिंगनेंट है, कैथरीन गया थी कैसा कुछ भी नहीं है, पर जोसेफ फिर भी डर रहा था, तो उसे चिटान कि मुझे एक दिन लगा था, कि मैंने कायोटी देखा, वो बहुत इंट्रस्टिंग अनिमल होता है, वो मैंशा उनकी ज़रूरत से जादा हंट करते है, अगर हम उनकी हंटिंग करें, तो डिजरू करते है, यहां इस सीन का कायोटी का रिफ्रेंस जैरिकली जोसेफ के साथ ह कैथरिन की फादर ने और कहा, क्यो अनिमल एक कुट्टे की तरह ही है, यह सारी बाते है जोसेफ है महसुस कर रहा था, वो डरता है कि अगर कैथरिन की फादर को उसके बार में पता चला, तो उसका क्या हाल करेंगे, आज कल अब जोसेफ की मदर की हालत और भी जरा खराब ह जोसेफ ने नोटिस क्या था कि कैथरिन और रॉबर्ट एक दूसरे के अच्छे फ्रेंड्स बन गया है, कैथरिन जोसेफ से बुचा क्या तुम रोजली के साथ शादी करने वाले हो, जोसेफ कहता है कि हमारे बारे में किसे कोई पता नी चलना चाहिए, तो कैथरिन ने बा कैथरिन रोजली के पास आई, और कहती है, आपका वेटा बहुत ही स्मार्ट है, पर आँचकल बहुत ज़रा डिप्रेस रहता है, जोसेफ और तुम शादी करने वाली हो, या बात उसे अच्छी नहीं लगती, जोसेफ ने कैथरिन से कहा कि तुम इसके बार में ज्यादा व अच्छी नहीं, आज़ रात बहुत बारिश हुए, जोसेफ डारेक्ली रोजली के पास बहुच गया, उसे अपनी सारी फ्रस्टेशन बता देता है, वो गयता है, हम दोनों के रिलेशन्शिप में पैशन ही नहीं है, जो भी चीज़े हम करते हैं, बहुत जादा बोरिंग ह जाता हूँ, जैसे तुम अपने एक साजबन के साथ थी, उसी तरीके से मज़े करना चाहता हूँ, उनकी बोरिंग रिलेशन्शिप से हो तंग आ गया था, आइस्टोई में जोसेफ जब 18 साल का था, उसने रोजली से प्यार करता है, पर रोजली जोसेफ के फ्रेंड के तुनों इंटिमेट हो जाते हैं, आज रात ही जोसेफ की मदर की टेथ होगे, फिर नोर पर कैथरीन भी आई होई थी, सारे लोगों ने जो भी लेटर्स लिये थे, इन्हें रोजली आंसर कर रही थी, इसमें उसने कैथरीन का लेटर बढ़ा, इसे उसे पता चल गया कि जो जोसेफ इसे मना करकर देता है, उसने कहा कि में रोजली से ही प्यार करता हो, कैथरीन ने कहा कि तुमें इसके लिए भूगतना पड़ेगा, पberry जोसेफ रोजली को मनाने के लिए उसके घर पर रगया, वो गयता कि में सिर्फ तुम्हारे पास रहना चाहता हो, तुमूझे कैसा भी ठीट करो, मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा और आत बर यही काउच पर सो जाता है अगली दिन जोसेफ के फ्रेंड डॉक्टर रोजली को समझाने के लिए उन्होंने कहा क्यों लड़की बहुत ही अजीव है जोसेफ ने भी गल्दी कर दिए वो तुम्हें उसे माफ कर देना चाहिए रोजली बहुत रोल ती पर अब तक उसने जोसेफ को माफ ने किया रोजली का बेटा हमेशे चाता था कि रोजली और जोसेफ का बेक अब हो जाय तो कुछ था वो स्कूल में जोसेफ से बुछता है कि मेरे फादर कैसे थे वो हमें छोड़ कर क्यों कहें उन्हें तो गवर्मेंट ने आर्मी जोइन करने के लिए कंबल सरी भी नहीं किया था जोसेफ कहता है तुम्हारे फादर मुझसे हर काम में बेटर थे वो मेरे सबसे अच्छे बेश फ्रेंड थे पर इस टाउंस तो तंग आ गए थे इसी वज़े सो यहां से हो चलिए के जादे जाद रॉपर्ट जोसेफ से कहकर जाता है कि आज राट तुम्हारे पास कैथरिन के फादर आने वाले है यह बात जोनकर जोसेफ बहुत ही ज़दा डर गया उसने अपनी गन में गर निकाली और घर में चूल चाता है कैथरिन के फादर आने के बात उससे कहते हैं तुम यहां कर कह रहे हो मैं सिफ तुम से बात करना चाहता हो फादर ने का कि चैथरिन ने सीटी में भी यही सारी चीज़े की थी इसी वजह से हम उसे यहां लेकर आये थे चैथरिन कह रही थी तुम उससे शाधी करने वालो वह जोसेफ कहाता है कि मुझसे शाधी नहीं करने वाला बाहर अचानक से जोसेफ ने नोटिस किया कि आग लग चुकिया है। इसे वज़े से तुम उसके साथ है।